उसको पता है कि अगर थारा में कुछ नहीं बहुत आगे कुछ नहीं होना बीडी के केस में जिसमें लिख पहा गया है कि बुशरब को सजा मौत दीजाए पीपल्स पार्टी इंशालला जीतेगी सहीद घली खेर खेर है बाकि सब एर फेर है बले बाले जीते हैं आएंदर भी यहाँ पीपल्स पार्टी है दो लोगों से खत्रा है एक करप स्यासिदान से एक जहल अवाम से आज मैं मौजूद हूँ कराची में सुभाई असम्मली के हलका एक सो च्छे में जिसका पहला नमबर था एक सो चौदा 2013 में यहां से इर्फान उल्ला मरुद पीमल एन के टिकेट पर कामयाब हुए लेकिन बाद में यहां पर जिमनी इंतखाब हुआ और जिमनी इंतखाब में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साइध गनी ने मैदान मारा और साइध गनी ने जिस उमीदवार को हराया था वो थे मकेम पाकिस्तान के कामरान टिसोरी तो यहां पर हम लोगों से ये पूछने आए हैं कि क्या ये पीपल्स पार्टी की जीट एक वाक्या थी या एक नए दोर का आगास है कि आएंदा भी पीपल्स पार्टी कराची में अपना मार्क अपना निशान बना सकती है तो आईए लोगों से बात करते हैं आप लोगों ने पहले तो रिफान अला मरवत को जिताया फिर साइध गनी को जिताया आईदा क्या प्रोग्राम है अपका फिर एलेक्शन आ रहे हैं आईदा प्रोग्राम है नाज शरीफ आए अच्छा आप दुबारा किसी को आने नहीं देंगे दुबारा रिपीट निकरने देंगे नाज शरीफ आए तो आपको कहा लग रहे हैं जाए वी चांस है प्रोग्राइडी के आने के अच्छा आपको यह लग रहे हैं जो काम करें लोगों ने उसके बारे में यहिए कि अदेले भी काम अच्छा किया है प्रकाइबंजा रोग हां दो यूह और चेएै कि यह में नियों कि अई यहां का आप मुश्किल लगभा पिर यहां पर यहां थे मुश्किल लगभा थे फिर मुश्किल इस पर कौन में डिचार कोई सी अ 에स चाइस वा लाक पानी बिजली गेस जो यह देगा वोड उसका है पर तो दिखाई है हो सकता है कि जीट जाए आपको कह लगता है तकरीवन के पीपलस पार्टी दुबारा जीट जाएगी है पार्टी के लिए चोटी सीट के लिए हाँ बिल्कुल पीपलस पार्टी जीटेगी है तो आपको कह लगता है मुझे भी रखता है पीपलस पार्टी जीट आपने देखा यहां पर जो साइद गरी साब है उन्होंने काम किया साइद गरी साब चेने सर्पोर्ट में पैदा हुए इसी हलके का एक चोटा सा इलाका है वही पे पले बड़े और अब भी वही रहते हैं तो यह चीज उनकी पाइंदा पीपलस पार्टी सलके से दुबारा जीते हैं उसके लिए नगर नहीं आ रहा है जो काम करवाएं और जितने काम उन्होंने शुरू किये हैं उनको मुकमल कर लें तो साइद गरी साब और पीपलस पार्टी शायद आदा भी चीज जाए सब्सक्राइब करेंगे दोनों पार्टी है ना नो लीग ना फिलबाटी पार्टी पतंग करेंगे तो यह तो यह थोड़े और कमजोर होगे ना गनी साब करेंगे दोनों पार्टी है ना नो लीग ना फिलबाटी पतंग करेंगे दोनों पार्टी को जिताया फिर आपने साइद गरी को जिताया आहिंगे क्या लग रहा है तो यह तो यह तो अच्छा हो यह तो टाइम बताएगा पीटी आई है पहो जाए तो अच्छे ए पीटी आई पपीटी ओनी साब काम क् करते हैं ऐसे भाध नहीं नहीं करते मोट और अगर करते रहे तो इन्शालण प्रणी नहीं नहीं कर रहें अगरंढेेंगर तीनों बलके है कि वो कहते हैं कि हम बोट नहीं डालें यह कुछ ज्यादा अच्छा रवाई यह नहीं बोट तो डालने ही चाहिए साहिद गनी साहब पीवस्पार्टी जैसे एक बार जीती है तो आइंदा भी जीत सकती है यह कुछ शाल्ला अमीर है इंशाला जीतेगे साहिप पोचर है इमान डारी बात से गनीन काम अच्छा है पीवस्पार्टी की सीट कभी नहीं रही है एमकेम की रही है वरार पीवस्पार्टी आले कोई काम करेंगे को दुबारा भी सीट ले सकते हैं माश्री पर हम इसके हलके के नियूं है मगर इसने हमारे लिए कराची के लिए ऐसा कर दिया है कि बहुत सकूल होगी पहले तो आप लोगों ने सहीद गनी को कोई बोट डाल दी है आइंदा क्या करेंगे चेन में तो होती ही भी बलबाड दी है एए गनी जितेगा इसने है अपनी सीट बरकरा रख पाएंगे या इसने हैं जो जिस तरीके से उन्होंने काम किया है और लोगों के साथ तावून किया है तो जब से इस सुसाइटी बनी है और यह में मुदाबात बना है मेरे जहां तक अंदादा है मुझे तकरीपनी तर बारा साल होगा रहते वे मैंने इतना काम होते में निदे का जो फर्स टाइम देखा है आपको लग रहा कि सईद गनी साब आइंदा भी अलाला दाला कैंट बहुत कि आध़ नोट क्या लग रहा आपको साइद गनी साब आहिंदा जीट वार्चन आखका अरे रहें पिर अवा पस होजाएं इस मुलक तुस्था बढ़र 되고 सारब बात तो ये हैं जीत तो सकता है बाकी बहुत मुछकल ही है मैमूदाबाद और गलोच करावनी के लोगों की राया आपने सुनी अब यहां से चलते हैं मन्जूर कालूनी जो इसी हलके का एक एहम इस्सा है और वहां जाकर बात करें बात करें लोगों से क्या मुस्तविला प्रिबूस पार्टी के यहां पर कौन जीत रहें यहां से कोई जीत जाएंगे साइद गली साब आइंदा इंशालला नौसर को आगा अलेक्शन आ रहें देखो अल्ला खैर करेगा बगाया इंशालला पहले मिया साब को बोर दिया था अब यह पिपड़ पार्टी को बोर देंगे एक्षिन में कौन जीता वो नजर आ रहा आपको यहां से पार्टी है अच्छा आपको लगरे है उस पार्टी जी जी आएए हमारी तो कोशीशी है आम तो नवाद शरीफ के हैं अजिते को याना चाहिए तो हमारे मिया साथ की लग दिए अधर इसके लावा दो कोई उमीद ही नहीं है जहां से पिज़ पार्टी जीते हैं क्योंकि उनकी हाकुमत है वो काम करा रहा है तो अच्छा करा था अधर आउनकी है जुझे या से इंशाला हुमीद तो पूरी एंशाला उमीद टो पूरी है सब क्यों नि जीन जी देगा कैंज साथका अधरा मैं गज्वें हुझा चैया है इलाके किसा आप से पार्टी यरा नवाज शरी शाइप है से जानी जीत जाएंगे साथा दो सब साथ मिलके एक हो जाए फारुक सतार और यह जी सकते हैं वनना कोई नहीं परना प्रिपर्स पार्टी ले जाएगी इस इतहाद होना दूरूरी है यह जिते हैं एमकेम के हमदर्दा को यह बात करते हैं कि अगर यह मुद्ध हो जाए इनके सारे धड़े तो शायद यह जीत जाए बसूरते दीगर पीवस पार्टी आएंदा जनरल एक्शन में क्या लग रहा है एमकेम पीवस पार्टी यानि शाहिद गनी या कोई और यहां पर जो साइद गनी के चांसी दे क्योंके वो यहां पर काम भी काफी करवा रहा है रोड वगरा बंद रहे हैं तो इसमें कुछ थोड़ा बहुत काम हुआ ही है और यह नालब वालों की जफाई हो रही है हम तो वोट दे दे के तंगा दे हैं सब को वोट दिये हैं सब को काम्याब करवा है लेकिन किसी से कुछ भी नहीं मिला तो क्या लग रहा है फिर कौन जीट सकता है यहां सब्सक्राइब पिर पीपसपार्टी मजबूर में वही आए जीए कि मजबूरी है वहाँ आप इस एक सईद गनी साभे जो काम करा रहे हैं तो मेरा ख्याल है कि हो सकता है पीपसपार्टी यहां से जीट जाए पिपसपार्टी यहां से जीट जाएगी है फिर जीट जाएगी है तो लोगों से खतरा है एक करप स्यासदान से एक जाहल अवाम से हम लोग जाहले कि फिर वोट उसी कोई देते हैं पिटिया को इमकार नाइक बहुत मिश्किल लेकिन मैं पर पिटिया क्यों बल्ले वाले जीटेगा शाइद गनी साभ आया भी आड़ नो मेने हुए काम श्रम करवाया उनोंने तो को खुदा अफिर बोले इसको भी बोलें काम नहीं करेंगे तो साइद गनी को भी टाटा भाय वाय हो सकता है आपको का लगता है तो कौन जीतेगा इम्राण खान सब जीदेगा इम्राण का नतीजा निकल लेवाना है यहाँ से इन्शालला प्रपार्पार्टी का नतीजा आ सकता है यह नहीं पहले शेड बाहरल एक दफा आ जुका है अरफानला मर्वत किस सुबत इंशालला एंपी जीतेगा एंपी कराची में आपको इस हलके से लगता है बिल्कुल अमीद है ना उमीद में तो दुनिया भी काम है और ऐसी उमीद के कराची से एंपी जीतेगा इस सीट से इंटरसेंग नोन लीग दोबारा जीते हैं इंशालला उसूलन को मिलना चाहिए क्योंके एंप्यम वाइद ऐसी तन्जीम है जो काम करवाती है जब सियां से साइध गनी आया है तो अलहां यह पानी भी आ रहा है और दूसरी बात यह कि यह रोड़ भी बन रहा ह इस नोजवान जब ऐसी बात करते हैं तो थोड़ी तकलीफ होती है कि नौजवान भी साइड लेने से क्यों गपराते हैं खास तोर पर कराची में मुझे तो लगता है कि पीट्रे है कि आप में जाता है मैं पक्ताजी राय श्रीफ आज़े कोई भी नहीं आए बाद ऐसे लोग भी है जो अलेक्शन में खड़े नहीं होते लेकिन उनके चाहने वारे यही चाहते है तो अच्छा ही तो जीत जाएगा लेकिन जो रोड़ को भी है जाकों में हम गए और हमने ये जानने की कोशिश की कि के सईध गनी और फीवस पार्टी की जीत महद एक वाकिया है यहां के लोगों की राया आपने सुनी और आपने ये भी समझा होगा के लोग पाकिस्तान फीदूस पार्टी को पसंद तो करते हैं लेकिन शर्त लगा के और वो शर्त है काम करना अब यू लगता है के पूरे पाकिस्तान के लोग उसी शखस को और उसी पार्टी को वोट देंगे जो उनकी मर्जी के मताबिक उनके हलके में काम करेगी उनके मसाइल हल करेगी और बिल्खुस इस हलके के बारे में आपको ये बता दू कि ये हलका एक मिनियेचर है पाकिस्तान का हर कौमियत पंजाबी, पक्तून, सराइकी बोलने वाले, पश्तो बोलने वाले, सिंदी बोलने वाले, बलोच इस हलके में रहते हैं और वो भी इस बात का फैसला करते हैं के उनकी नुमाइंदगी कौन करेगा इस दफ़ा तो सईद गनी के हक में बात की है आइंदा 2018 में देखिए के सईद गनी को ये मौका मिलता है यहां के लोग ये मौका देते हैं या नहीं